हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल की हालचाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and tenth channel पे। एंड आज के इस सेशन में यार हम लोग करने वाले हैं 15 डेज चैलेंज का डे नंबर 11, जिसमें हम लोग करने वाले हैं एरियाज रिलेटेड टू सर्कल के सारे क्वेश्चंस और विद their concept, यानी कि कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा और सारे टाइप के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करवाऊंगा आज के सेशन में। तो अगर अभी तक आप लोगों ने अभी तक आप लोगों ने एरियाज रिलेटेड टू सर्कल में कुछ नहीं पढ़ा है तो आज का ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बेसिक से लेके एडवांस लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों को करवाने वाला हूं मैं। एक बारी फटाफट से मुझे बता दो, क्या मैं सुनाई और दिखाई दे रहा हूं गाइज? ओ गाइज कैसे हो गाइज, क्या मैं सुनाई दे रहा हूं? Hi Dhairya, hi Shaurya, oh sorry, hi Supriya, hi Mukesh, hi Pappu Yadav, hmm hi Jiya, hi Radhika. More students are Nikki ma'am's session. क्या बात कर रहे हो, निक्की मैम का सेशन चल रहा है क्या? कहाँ है भाई निक्की मैम का सेशन? निक्की मैम का सेशन नहीं है, उनका तो इवनिंग में होता है। हाँ, सो राधे राधे जी, राधे राधे जी, hi Gurman, hi hi Mahak, Radhe Radhe, hi sir. Roasting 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 shorts का सेशन का कल का परसों का सबका बदला लेगा रे आज ये कुलदीप, सबका बदला लेगा। और आज हम करने वाले हैं किसी इंसान की रोस्टिंग, जिन्हें रोस्टिंग बहुत अच्छी लगती है ना, आज मैं उनको ऐसा रोस्ट करूंगा, ऐसा रोस्ट करूंगा, ऐसा रोस्ट करूंगा ना कि बस वो रोस्ट होके इतने भुन जाएंगे, जल जाएंगे कि बस क्या ही बोलूं फिर, है ना। सो यस गाइज, मस्ती के साथ आज हम मैच करने वाले हैं और हर एक क्वेश्चन में जैसे कल उन्होंने मेरे एग्जाम्पल्स लिए थे, आज हम उनके एग्जाम्पल्स लेंगे। You know किसकी बात हो रही है, तुम लोगों को पता है ना किसकी बात हो रही है। हाय दीदीपिया, <laughs> मुझे भी रूपा की तरह हाय बोली है, <laughs> सही है। सो, याद है ना सबको? हाँ वेरी गुड वेरी गुड। हाँ तो बहुत शौक है ना उनको दूसरों को रोस्ट करने का, कभी गरीब बाप बना देते हैं मुझे, हाँ कभी विधवा इंसान बनाने की बात करते, कभी चाय वाला बनाते हैं। आओ आज हम उनको मस्त मस्त चीज़ें बनाएंगे, मस्त मस्त चीज़ें बनाएंगे। चलो गाइज, सो हाँ हाँ है ना, तो फटाफट से बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि क्या कुछ चीज़ें आज हम बनाने वाले हैं अभिषेक सर को आपके, है ना। और उससे पहले यार अगर अभी तक आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया, मेक श्योर सेशन को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ आ, आ, हाँ दोस्तों के साथ अपन आप लोग सेशन को शेयर कर सकते हैं एंड जो भी बच्चा नया है इस चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना सो that सही टाइम पे सही जानकारी आपको मिल जाए, है ना। और बिल्कुल मस्ती के साथ पढ़ेंगे यार, ये अपना स्टाइल है, है ना, और मस्त तरीके से चीज़ों को करेंगे। बाकी यार ये मेरा आज का इस पूरे के पूरे वीक का शेड्यूल है, है ना। तो ये ये सारे सेशंस हैं आप लोगों के लिए और बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं आज के इस सेशन में आप लोगों के लिए, ठीक है ना। चलो तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यार areas related to circles, है ना, एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, अगर मैं इस चैप्टर की बात करूं एरियाज रिलेटेड to circles, अगर मैं इस चैप्टर की बात करूं, है ना, अगर आप अभिषेक सर से पूछोगे ना एरियाज रिलेटेड to circles है क्या, वो बोलेंगे आए बैंगन, है ना, क्योंकि उन्हें circles में पता है क्या दिखता है, उन्हें circles में पता है क्या दिखता है। देखो सर्कल होता है ऐसा, और ये देख के, ये देख के, ये देख के, ये जब भी मैं सर्कल बनाता हूं ना, मुझे पता है क्या क्या नजर आता है इस सर्कल में। मुझे इस सर्कल में ना अभिषेक सर की शक्ल नजर आती है, वो भी बिल्कुल ऐसे ही गोल से <laughs> सर्कल जैसे, है ना। और यहाँ पे अगर मैं बस दो आंखें लगा दूं ना और एक नाक लगा दूं ना और ऐसा ऐसा बना दूं। बाय द वे ऐसे टाइप के क्वेश्चंस भी आते थे आप लोगों के पास पहले, बट एग्जामिनर ने सोचा यार ये तो बिल्कुल अभिषेक जैसा दिख रहा है, तो <laughs> उन्होंने बंद कर दिया। एग्जामिनर को इतना बुरा लगा, ये इतना बुरा लगा कि उन्होंने बंद ही कर दिए ऐसे क्वेश्चंस देना। तो अगर आप ऐसे मतलब देखोगे तो लग रहे हैं ना ये कि यार सर मतलब मुझे तो लग रहे हैं, है ना। तो गाइज दिस इज सर्कल, और इस चैप्टर में हम लोग ना इसी के एरिया के बारे में डिस्कस करने वाले, ठीक है ना। <clears throat> अच्छा, किस टाइप का एरिया? सर एरिया तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, और ये जो चैप्टर की वेटेज है ये तीन से चार मार्क्स की आपके पास इस चैप्टर की वेटेज रहती है, है ना। तीन से चार मार्क्स की आपके पास, हाँ हाँ, तो तीन से चार मार्क्स की मार्क्स की इसमें आपके पास वेटेज रहती है। हाँ, चना वाला बना दिया यार, बताओ। अभी देखो मैं आज उनको दूध वाला बनाऊंगा। <laughs> उन्होंने मुझे चना वाला बनाया, मैं आज उनको दूध वाला बनाऊंगा, ठीक है ना। तो आ, क्या कहते हैं, ये इस तरीके से आप लोगों के, बाय द वे चने वाला बनाया था ना, मैं चने लेकर भी आया हूँ आज, आज मैं उनको दूध वाला बना के दिखाऊंगा। सो areas related to circle में अपने पास सबसे पहले हम कुछ टॉपिक्स के बारे में जान लेते हैं। आप लोगों को एरिया ऑफ सेक्टर पता होना चाहिए, ठीक है ना, इसमें एरिया ऑफ सेगमेंट पता होना चाहिए। सिर्फ ये दो ही टॉपिक आप लोगों के पास इस पूरे के, और लेंथ ऑफ आर्क, और लेंथ ऑफ आर्क, सिर्फ ये तीन टॉपिक आप लोगों के पास इस पूरे के पूरे चैप्टर में है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि sir area of combination of figure, areas of combination of figure, देखो वैसे तो ये टॉपिक डिलीटेड है, बट बहुत सारे सैंपल पेपर में, बहुत सारे सैंपल पेपर में, क्वेश्चन पेपर में ये टॉपिक देखा गया है। तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि कुछ क्वेश्चंस तो कर लेना। मैं भी आज के इस सेशन में आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा इस चैप्टर के, इस, इस पर्टिकुलर टॉपिक के, तो आप लोग भी कर लेना, है ना।
ठीक है जी। हाँ सर आपकी कितनी गर्लफ्रेंड्स है? हाँ अब इस लड़के ने सही सवाल पूछा ना बेटा, बहुत सारी। अगर मैं बताने पे आया ना तो फिर ये पूरा का पूरा सेशन ख़त्म हो जाएगा, बट उनके नाम ख़त्म नहीं होंगे, सो इसलिए मैं बताना नहीं चाहता हूँ। आज ये वाले ऑफिस में में है क्या? नहीं नहीं ऑफिस में नहीं है आज, बस आज वो देख रहे होंगे ना मेरा सेशन तो वो भी बोलेंगे गलती कर दी मैंने बहुत बड़ी कुल्लू को रोस्ट करके। आ जाओ, है ना, बारी बारी से चीज़ों को समझेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों के पास देखो ये है आप लोगों का सर्कल। गाइस ये अभिषेक सर का मुंह नहीं है, है ना, ये सर्कल है, सर्कल, ठीक है ना। अब इस सर्कल में ना आप लोगों को पता है सेंटर होता है, रेडियस होता है, उन चीज़ों के बारे में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि वो चीज़ें आप लोगों को पता है, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से, इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, दो रेडियस ड्रॉ करता हूँ, है ना, तो ये जो पार्ट आप लोगों के पास बनता है ना, ये जो पार्ट आप लोगों के पास बनता है ना, इस पार्ट को, ये जो दो पार्ट्स आपके पास बन जाते हैं, इन पार्ट्स को बोला जाता है बेटा सेक्टर, इनको बोला जाता है सेक्टर। जो छोटा वाला पार्ट है वो हो जाता है माइनर सेक्टर, और जो बड़ा वाला पार्ट है वो हो जाता है आप लोगों के पास मेजर सेक्टर, ठीक है ना। अच्छा, अब आप लोगों के पास आता है कि इस सेक्टर का एरिया निकालो। तो इस सेक्टर का एरिया आप कैसे निकालोगे? देखो यार, इन दो रेडियस के बीच में ना कुछ एंगल बनता है थीटा, कुछ एंगल बनता है थीटा। भैया सॉरी, मेरी वजह से आप रोस्ट हो गए, कोई बात नहीं। अच्छा तो तुम ही थे वो जो बार बार कह रही थी ना अभिषेक सर को कॉल करो, just because of you, just because of you, आ जाओ, ठीक है ना। हाँ चश्मा जरूर लगाना एक यार सर के मुंह पे। हाँ अरे देखो चश्मा क्या, आज तो धोती खोल देंगे हम पूरी की पूरी, <laughs> है ना। तो अगर मैं इस माइनर सेक्टर के एरिया की बात करूं ना बेटा, तो इसका जो एरिया होता है वो होता है आपके पास theta upon three sixty into pi r square. R का मतलब रेडियस, पाई का मतलब पाई, और थीटा मतलब जो भी ये एंगल आपके पास दिया गया होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों के पास बेटा ये एक मेजर सेक्टर है। मान लो यहां पे जो एंगल बन रहा है वो अल्फा एंगल बन रहा है। कितने डिग्री का एंगल बन रहा है? अल्फा। और ये जो अल्फा होता है ना बेटा, ये 360 माइनस थीटा होता है। कई बार वो आपको थीटा देगा, अल्फा नहीं देगा, तो आपको 360 से सब्ट्रैक्ट करके ये अल्फा निकाल लेना, और इस मेजर सेक्टर का एरिया होगा alpha upon 360 into pi r square. यानी कि जो भी एरिया, जो भी एंगल आपको दे रखा है ना, उसके रिस्पेक्टिव में अगर आप एरिया निकालना चाहो तो निकाल सकते हो। उसके अलावा अगर मैं बात करूं मेजर सेक्टर के एरिया की, मेजर सेक्टर के एरिया की अगर मैं बात करूं तो मेजर सेक्टर का एरिया आप ऐसे भी निकाल सकते हो, area of circle, area of circle minus area of minor sector, है ना, कि सर, पूरे के पूरे सर्कल के एरिया से माइनर सेक्टर का अगर मैं एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो एरिया ऑफ मेजर सेक्टर मुझे क्या मिल जाता है, पता चल जाता है, है ना। तो इस तरीके से आप लोगों के पास ये सेक्टर का एरिया निकाला जाता है, है ना। हाँ बिल्कुल <laughs> माइनर सेक्टर आप हो और मेजर सेक्टर अभिषेक सर है। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया भैया। आपको पता है विश्वा जी, ए के आर सर को बोल रही थी कि 12 बजे का सेशन कैंसिल, हाँ मैं देखा, वो पूरा सेशन देख रहा था मैं, है ना। आ जाओ। अब उसके बाद अगर मैं बात करूं दूसरे टॉपिक की, which is length of an arc. अब देखो मैंने थोड़ा बड़ा सर्कल बना दिया है, क्योंकि हुआ क्या था ना, वो जो सर्कल था ना, वो जो, वो जो सर्कल था पीछे वाला, वो था दिवाली से पहले वाले अभिषेक सर, और दिवाली में अभिषेक सर ना कहीं गए घूमने वूमने, और फिर उसके बाद वो इतना बड़ा मुंह लेकर आए इस सर्कल जितना, है ना। तो ये सर्कल थोड़ा सा बड़ा हो गया, ये दिवाली के बाद वाला सर्कल है, मतलब दिवाली के बाद वाले ए के आर सर है। तो अगर अब आप, अब आप यहाँ पे ये जो आर्क है ना बेटा, ये जो आर्क है, ये जो आर्क है, इस आर्क की अगर आप लेंथ निकालना चाहते हो, इस आर्क की अगर आप लेंथ निकालना चाहते हो तो लेंथ ऑफ एन आर्क आप कैसे निकालोगे, है ना। लेंथ ऑफ एन आर्क आप कैसे निकालोगे, आओ देखते हैं। फिर दोबारा से बेटा ये एंगल थीटा है, इस आर्क की जो लेंथ होगी वो होगी आपके पास theta upon three sixty into two pi r, है ना। ये आपके पास लेंथ ऑफ एन आर्क हो जाता है। अगर मैं मेजर आर्क की बात करूं तो फिर दोबारा से यहां पे जो एंगल होगा alpha upon three sixty into two pi r, तो ये लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला हो जाता है, है ना। तो इस तरीके से आप लेंथ ऑफ आर्क निकाल सकते हो, ठीक है। आ जाओ। अब उसके बाद, अब उसके बाद आप लोगों के पास एक और टॉपिक है विच इज सेगमेंट, और सेगमेंट जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सेगमेंट जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और थोड़ा सा मुश्किल भी है एज कंपेयर, मतलब मुश्किल तो खैर क्या, बस कैलकुलेशन थोड़ा सा ज्यादा हो जाती है। अब सेगमेंट होता क्या है पहले उस चीज को समझते हैं। सेगमेंट होता है, ये आपके पास और बड़ा अभिषेक सर का मुंह आ गया है। तो सेगमेंट क्या होता है कि ये आप लोगों को पता है बेटा कॉर्ड होती है, ये आप लोगों को पता है कॉर्ड होती है, और कॉर्ड में, कॉर्ड में, कॉर्ड ने इस सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक पार्ट ये है, एक पार्ट ऊपर वाला। इस पार्ट को बोला जाता है बेटा सेगमेंट, और जो छोटा वाला पार्ट होगा उसको बोला जाएगा माइनर सेगमेंट, और जो बड़ा वाला पार्ट है उसे बोला जाएगा मेजर सेगमेंट। फिर दोबारा से, है ना। अच्छा, अब अगर मैं बात करूं इस माइनर सेगमेंट के एरिया की, इस माइनर सेगमेंट का जो एरिया होगा वो आप कैसे निकालोगे, वो आप निकालोगे बेटा कैसे, ये अगर मान लो इसको सेंटर से इस तरीके से ज्वाइन कर लो, ये जो एंगल है ये आपके पास थीटा है, ये रेडियस है और ये रेडियस है। तो माइनर सेगमेंट का एरिया जो निकलेगा बेटा वो निकलता है आपके पास एरिया ऑफ सेक्टर, पूरे के पूरे सेक्टर का जो एरिया है उससे आप सब्ट्रैक्ट कर दो area of triangle. Area of sector से अगर मैं एरिया ऑफ ट्राइंगल को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो आप लोगों के पास माइनर सेगमेंट का एरिया आ जाएगा। और अगर मैं बात करूं मेजर सेगमेंट के एरिया की, मेजर सेगमेंट का, ये जो मेजर सेगमेंट बन रहा है ये वाला मेजर सेगमेंट का जो एरिया है, इसका एरिया कैसे निकलेगा आपके पास, एरिया ऑफ सर्कल, सर्कल के एरिया से minus area of minor segment. पूरे के पूरे सर्कल के एरिया से माइनर सेगमेंट का अगर आप एरिया निकाल सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आपके पास क्या मिल जाएगा बेटा, एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट आ जाएगा, मेजर सेगमेंट का एरिया आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, मेजर सेगमेंट का एरिया निकालने का एक और मेथड होता है। इसी मेजर सेगमेंट का एरिया अगर मैं एक और तरीके से निकालूं तो देखो बेटा ये क्या है आपके पास, सिर्फ इतना, सिर्फ इतना, ये क्या है, मेजर सेक्टर। तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो, मेजर सेक्टर का एरिया प्लस, अगर मैं मेजर सेक्टर के एरिया में ये ट्राइंगल का एरिया ऐड कर दूं प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल, तो भी मेरे पास एरिया ऑफ ट्राइंगल, तो भी मेरे पास क्या हो जाएगा, पूरे के पूरे मेजर सेक्टर का एरिया आ जाएगा। सिर्फ ये तीन टॉपिक्स है बेटा आप लोगों के पास, सिर्फ ये तीन टॉपिक्स है आप लोगों के पास, area of sector, area of segment और area of triangle, sorry area length of an arc, है ना। तो सिर्फ ये तीन टॉपिक्स है आप लोगों के पास और इन तीन टॉपिक्स से ही आप लोगों के पास क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है जी। अच्छा, अब सेगमेंट में ना ये जो एंगल है, ये जो एंगल है थीटा, ये या तो आपके पास 60 डिग्री का होगा, या तो आपके पास 90 डिग्री का होगा, या तो फिर आपके पास 120 का होगा। तो 120 का तो cbse ने डिलीट कर दिया है। अगर 120 डिग्री का एंगल आएगा तो यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री का यूज होगा, है ना। एक आधा क्वेश्चन कर लेना, एक क्वेश्चन कर लेना इसका। अगर 90 डिग्री का एंगल है आपके पास तो एरिया ऑफ ट्राइंगल के लिए आप half into base into height, base भी रेडियस है और हाइट भी रेडियस है, ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे। और अगर 60 डिग्री का एंगल है तो वो आपके पास एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बनाता है और हाफ इंटू साइड का स्क्वायर, और साइड क्या है, रेडियस। तो ये फॉर्मूला आप याद रखना बस, ठीक है जी। तो ये सारा का सारा आपके पास इस पूरे के पूरे चैप्टर में थ्योरी है। अब with the help of questions हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में बनेंगे, ठीक है जी। हाँ सर, आज रात को भी अभिषेक सर का सेशन है, उनसे पहले एक मेरा सेशन है साढ़े सात बजे, फिर उनका है आठ बजे, फिर मैं रोस्टिंग करूंगा, फिर वो रोस्टिंग करेंगे, करते रहेंगे। बस यही करने आए ना, पढ़ना लिखना नहीं है तुम लोगों को, बस यही करना है तुम लोगों को, है ना, कि सर इनकी रोस्टिंग कर दो, उनकी रोस्टिंग कर दो, लड़ाई करवा दो तुम हमारी, है ना, खुशी देखी नहीं जाती तुम्हें। बाय the way भैया, you know आज अभी आ, सर का सेशन है, आप तो गए, अपनी जॉब प्यारी है तो रुक जाओ। ठीक, हाँ बोल तो सही रही है लड़की, ठीक है। हाय दिव्यांशु सर, ये चैप्टर पुरानी एनसीईआरटी से कर ले। हाँ यार, पुरानी एनसीईआरटी से कर सकते हो वीरेन। आ, वैसे area of combination of figures deleted है, बट मैं करवा रहा हूँ, मैं कुछ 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 क्वेश्चंस में करवाऊंगा, है ना, ठीक है जी। ये आप लोगों के पास थ्योरेटिकल पार्ट था। अब मुझे जरा ये बता दो कि इतनी चीज आप लोगों को समझ में आ गई, ये जो थ्योरी थी इस पूरे के पूरे चैप्टर का कितना मार्क्स है, क्या क्या टॉपिक्स है। अभी हम क्वेश्चन की हेल्प से और ज्यादा समझेंगे इसको, है ना।
ठीक है जी, हाँ ठीक है, ठीक है, अमेजिंग अमेजिंग, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब यार मैं आप लोगों के ना पांच मिनट और लेना चाहता हूं before going further towards the question. पांच मिनट किस चीज के लिए यार, आप लोगों ने शायद आ, सुना होगा, जो बच्चे पहली बार इस आ, सेशन को देख रहे हैं उन लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन मैं आपको एक बारी फिर से बता देता हूं। सो वेदांतु बेसिकली आप लोगों के लिए एक रिवीजन बैच लेकर आया है which is called as Drona, है ना। तो इस रिवीजन बैच में है क्या, क्या क्या चीजें हैं इस रिवीजन बैच में और क्या कैसे, मतलब क्या चीजें। सो फ्रॉम थर्ड ऑफ जनवरी से लेके थर्ड जैन से लेके फिफ्टींथ फेब तक, फिफ्टींथ फेब तक आप लोगों का एक रिवीजन बैच चलेगा, है ना, जिस बैच का नाम है Drona. इस बैच में आप लोगों के जितने भी यूट्यूब टीचर्स हैं वो सारे के सारे टीचर्स आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं। जैसे मैं मैथ्स पढ़ाऊंगा, अभिषेक सर फिजिक्स पढ़ाएंगे, Nikita ma'am chemistry, Khushboo ma'am biology और Ocean ma'am English, Surabhi ma'am SST पढ़ाएंगे, ठीक है ना। ये जो बैच है आप लोगों के लगभग लगभग 45 डेज या फिर आप लोग ऐसा बोल सकते हो कि लगभग दो महीने तक आप लोगों का ये बैच चलेगा, है ना। और इस बैच में आप लोगों के पास 60 टू 70 सेशंस होंगे, 60 टू 70 सेशंस होंगे, है ना। और इन सभी सेशंस में आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाया जाएगा, फुल सिलेबस आप लोगों का करवाया जाएगा, फुल सिलेबस रिवीजन आप लोगों का करवाया जाएगा, है ना। और जितने भी आपके डाउट्स होंगे वो सारे के सारे डाउट्स क्लियर होंगे। देखो एग्जाम आने वाले बहुत सारे बच्चों के मार्क्स बहुत अच्छे आए हैं, कुछ बच्चों के मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं जस्ट because कि कोई उनके डाउट सॉल्व नहीं कर पा रहा है, है ना। तो इस बैच में आप लोगों के डाउट्स जो होंगे वो हम लोग सॉल्व करेंगे। और किस तरीके से सॉल्व करेंगे, अभी जैसे आप लोग चैट में मुझे अपने डाउट्स भेजते हो तो कभी मैं देख पाता हूँ, कभी नहीं देख पाता हूँ, बट यहाँ पे ना मैं आपको अनम्यूट कर सकता हूँ, आप मुझसे बात कर सकते हो, मैं आपको देख सकता हूँ, है ना, आप मुझे देख सकते हो, मैं आपको देख सकता हूँ। तो टू वे कम्युनिकेशन होगा, जो भी आप बोलोगे मैं सुनूंगा, मैं आपके डाउट सॉल्व करूंगा। तो इस तरीके से मतलब ये सारी की सारी चीजें हम लोग इस बैच में करने वाले हैं। आप लोगों के मार्क्स ना इंप्रूव कराना that is our responsibility, अगर आप ढंग से हमें फॉलो करोगे तो, है ना। अच्छा, सो, अब इस बैच के बारे में, ये हम हर साल लॉन्च करते हैं गाइज। अब इस बैच के बारे में थोड़ी बहुत और चीजें बता देता हूँ। ये जो बैच है बेटा, ये यूट्यूब पे नहीं होगा, ये वेदांतु के पेड प्लेटफॉर्म पे होगा। वेदांतु का जो ऐप होता है, वेदांतु की जो वेबसाइट होती है, वहां पे। इस बैच की कुछ फीस है, ये फ्री नहीं है। इस बैच की कुछ फीस है, फीस है और बहुत मिनिमम अमाउंट है। अगर आप पर सेशन का कॉस्ट देखोगे ना, तो पर सेशन का कॉस्ट लगभग लगभग वो बीस तीस रुपए के आसपास आएगा, दस बीस रुपए के आसपास आएगा, है ना। तो अगर मैं बात करूं इसमें टू मंथ का ये जो कोर्स है आपके पास, टू मंथ का क्रैश कोर्स जो है आप लोगों के पास, वो है बेटा तीन हजार रुपए का, ठीक है ना।
और ये एक रिवीजन बैच है एंड वन मंथ का अगर मैं इसका कॉस्ट निकालूं, वन मंथ का कॉस्ट अगर मैं इसमें निकालूं तो वो आपके पास बच जाएगा बेटा कितना, पंद्रह सौ रुपये का। पंद्रह सौ रुपये का ये एक महीने का आप लोगों का कोर्स होगा, जिसमें आप लोगों का पूरा का पूरा सिलेबस, हर एक चैप्टर कवर करवाया जाएगा, हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। ले लिया मैंने Drona batch, very good Kavyansh, है ना। So already enrolled, very good guys, very good. जिन्होंने एनरोल नहीं किया मैं उनके बारे में बता रहा हूं, है ना, ठीक है, आ जाओ। सो, एक महीने की फीस जो है आप लोगों की लगभग लगभग पंद्रह सौ रुपये है, जिसमें हम आप लोगों को चार सब्जेक्ट कवर करवाएंगे, है ना। और अगर आप पर सब्जेक्ट की कॉस्ट निकालोगे तो यार वो लगभग आपके पास तीन सौ पिचहत्तर रुपये के आसपास पड़ती है। और अगर आप अपने आस पड़ोस में देखोगे ना तो यार एक सब्जेक्ट की फीस एक महीने की लगभग लगभग आप लोग हजार रुपए के आसपास दे रहे हो, लेकिन तीन सौ पिचहत्तर रुपए में अगर आपको हर एक सब्जेक्ट मिल रहा है तो विच इज वेरी गुड, है ना। और अगर मैं पर सेशन की कॉस्ट भी निकालूं तो वो भी आपके पास ज़्यादा नहीं आएगी, यानी कि एक सेशन, एक क्लास आप लोगों की दस से बीस रुपए के आसपास पड़ रही है, है ना। So which is very good. I don't think so कि मतलब उतना ज़्यादा मतलब महंगा है, बिकॉज यार देखो लाइक उतना मेरे को नहीं लगता है एक सब्जेक्ट की अगर आप एक महीने की फीस इतनी दे रहे हो तो। उसके अलावा गाइज जिन बच्चों को जिन बच्चों को जिन बच्चों को ये भी बहुत ज़्यादा लगता है ना, ये भी बहुत ज़्यादा लगता है, उन लोगों के लिए हमारे पास एक और आ, Drona का ही कोर्स है विच इज़ पाँच सौ रुपये पर मंथ, पाँच सौ रुपये पर मंथ, है ना। जिनको अगर ये बहुत ज़्यादा लग रहा है पंद्रह सौ रुपये पर मंथ, उनको बहुत ज़्यादा लग रहा है, उनके लिए पाँच सौ रुपये पर मंथ का भी एक कोर्स है, लेकिन वो बस आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगे, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी। अब इस बैच में एनरोल करना कैसे है वो सारी चीज़ें मैं बता देता हूँ, है ना, वो सारी चीज़ें मैं बता देता हूँ। तो यार आप लोग इस इस वीडियो को अभी देख रहे हो, जिस भी वीडियो को आप देख रहे हो ना, तो उस वीडियो के उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके पास कुछ लिंक है, join Drona CBSE 10 crash course. जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो आप यहां पे Drona की वेबसाइट पे पहुंच जाओगे। अब अगर आप देखोगे ना तो तीन हजार फॉर टू मंथ, है ना। वैसे ये कोर्स आप लोगों के पास छह हजार रुपए का है, लेकिन आप जब इस पे बाई फुल कोर्स करोगे ना तो जो भी मतलब आप अपना डिटेल वगैरह डालोगे तो यहाँ पे ना मेरा एक कूपन कोड लगा हुआ होगा केबी प्रो, जिससे आप लोगों को फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस बैच की फीचर्स क्या है, लाइव क्लासेस रहेंगी, क्लास डाउट सॉल्व होंगे, क्विजेज हम आप लोगों को करवाएंगे, और अगर आपका कोई सेशन मिस भी हो जाता है ना तो यार आप उसका रिप्ले भी देख सकते हो, और आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे। जैसे हम टेलीग्राम पे डाल देते हैं ना, वहां पे कहीं पे डालने की जरूरत नहीं है, जैसे क्लास खत्म होगी जो भी नोट्स मैं लिख रहा हूँ, जो भी मैं करवा रहा हूँ, वो सारे के सारे नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे, हैंड रिटन नोट्स, है ना, क्लास खत्म होते ही। एंड अगर आप कोई सेशन मिस भी कर देते हो तो आप लोग उसके बाद उस का रिप्ले देख सकते हो, और रिप्ले में भी क्विजेज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। यूट्यूब पे नहीं कर पाते हो, यूट्यूब पे जैसा चल रहा है हम वैसा ही करते रहेंगे, यूट्यूब पे क्लासेस बंद नहीं होंगी, है ना। बस आपका ये होगा कि यार वहां पे ना हम आपको थोड़ा सा पर्सनल अटेंशन दे सकते हैं, क्योंकि लिमिटेड सीट्स है, ज़्यादा बच्चे नहीं होंगे वहां पे, बहुत लिमिटेड सीट्स होंगी, और हर एक बच्चे का डाउट हम ईजिली कैटर कर सकते हैं।
मेरे अलावा मेरे साथ दो और टीचर्स भी होंगे जो सिर्फ आपके डाउट्स सॉल्व करेंगे, है ना। अगर उनका डाउट समझ नहीं आता है तो फिर आप मेरे से भी पूछ सकते हो। उसके अलावा आपको असाइनमेंट्स मिलेंगे, डिजिटल स्टडी नोट्स मिलेंगे पीडीएफ के फॉर्मेट में। और ये जो दूसरा वाला है ना, आप इसको भी ले सकते हो, अगर किसी को ये बहुत ज़्यादा लग रहा है तो आप इसको भी ले सकते हो। बस इसमें क्या है, आपको रिकॉर्डेड क्लास मिलेंगी। आप, आपके जो डाउट्स होंगे ना वो हम क्लियर नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो रिकॉर्डेड है, ठीक है। फिर अब दूसरी चीज, Drona के बाद आप लोगों को क्या करना है, Drona के बाद अगर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, मॉक टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस करनी है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोगों को हर सब्जेक्ट के तीन मॉक टेस्ट पेपर दे रहा हूं। इसके मैं कोई इसके मतलब हम लोग कोई चार्ज नहीं ले रहे, है ना। आ, कुछ कुछ बच्चों के कमेंट भी आ रहे थे, मतलब आ, पढ़ रहा था मैं, ठीक है, I can't say that comment, but कुछ चीज़ें बेटा जितना हमसे पॉसिबल होता है ना, हम बच्चों की भलाई के लिए जितना भी पॉसिबल है फ्री ऑफ कॉस्ट अगर हम कुछ चीज़ दे सकते हैं तो वो हम दे रहे हैं। तो सेकेंड चीज़ है आप लोगों के पास CBSE class tenth series test series. जैसे ही आप इस टेस्ट सीरीज में आओगे ना तो इसका प्राइस बिल्कुल जीरो रुपीज है। हजार रुपए का ये टेस्ट सीरीज है, लेकिन हम आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, है ना। और आपको क्या करना है, बस इस लिंक पे क्लिक करो, यहाँ पे खुद को साइन अप या लॉग इन जो भी करना होता है वो करना है आपको, एनरोल कर दो। एनरोल का कोई फीस नहीं है, कुछ नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है। अगर आप Drona के बैच में हो तो भी आप ये ले सकते हो, Drona के बैच में नहीं हो तो भी आप इसको ले सकते हो। फ्री वाली चीज तो एटलीस्ट ले ही सकते हो, है ना। तो इसमें हर सब्जेक्ट के तीन मॉक टेस्ट पेपर आप लोगों को मिलेंगे, हर सब्जेक्ट के तीन मॉक टेस्ट पेपर जो कि बोर्ड्स के पेपर पे आधारित होंगे। जैसा cbse का बोर्ड्स का पैटर्न है ना, वैसा ही आएगा आप लोगों के पास। तो मेक श्योर यार ये तो एटलीस्ट देख लेना, ठीक है ना जी। चलो, बाकी कोई अगर आपका छोटा भाई बहन होगा क्लास नाइन्थ में तो क्लास नाइन्थ वालों के लिए भी ये कोर्स है, तीसरा लिंक होने का है, ठीक है जी। आ जाओ। तो यार आ, ये चीज़ें थी Drona और टेस्ट सीरीज के बारे में। बाकी देख लेना, अगर आपको लगता है कि वर्थ इट है, जो कि मुझे लगता है बिल्कुल वर्थ इट है, तो आपको ये लेना चाहिए। हर साल हम Drona का बैच लॉन्च करते हैं और हर साल बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स आते हैं। आप उस वेबसाइट पे देख लेना कि कितने अमेजिंग अमेजिंग से रिजल्ट्स आए हुए थे, ठीक है ना। चलो चलो, रिवाइज इंडिया भी आएगा बेटा, जल्दी आएगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें थी। बाकी ये टेस्ट सीरीज के बारे में भी यहाँ पे कुछ स्टेप्स है, आप इसके थ्रू मतलब वो कर सकते हो खुद को टेस्ट सीरीज में कैसे आपको मॉक टेस्ट पेपर मिलेंगे, ठीक है जी। अच्छा, अब एक बारी जरा मुझे बता दो कितने बच्चे पहले से Drona में, मतलब कितने बच्चे एनरोल कर चुके हैं Drona में? <laughs> सर पैसे अभी तक अकाउंट में नहीं आए। अरे ये यशिका यहाँ पे भी आ गई। हाँ तुमने यार अपना वो यूपीआई नंबर भेजा नहीं ना यशिका, वो पुराना वाला शायद तुम्हारा एक्सपायर हो गया। Already enrolled, very good, very good, very good. And who is planning to enroll? Who is planning to enroll?
<clears throat> अमेजिंग, अमेजिंग। हाँ, तो जिसको अगर हमारा समझ नहीं आता है, कहीं और पे समझ आता है, दैट इज ओके, है ना। आ, कोई ऐसा नहीं है कि यार यहीं पे आओ। मैं, मैं वही कहता हूँ आपको हमेशा, आ, अगर आप, आ, आपको आ, हमारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही और फिर भी आप यहाँ पे हो, तो इसका मतलब you are wasting your time, you are wasting your money, you are wasting your parents money, है ना। तो आप लोग बहुत आ, वो कर रहे हो, अपने साथ तो बुरा कर ही रहे हो और अपने माँ बाप के साथ भी बहुत बुरा कर रहे हो। तो बेटा अपना टाइम वेस्ट मत करो, अपने पैसे, माँ बाप के पैसे जो वो मेहनत से कमाते हो उनको बर्बाद मत करो, है ना। जहां पे भी आपको समझ में आता है आप वहां पे जाके पढ़ो, ठीक है ना। मैं बिल्कुल नहीं बोलता पकड़ के तो मैं लाता नहीं हूं किसी को कि आओ मेरी क्लास में बैठो, Drona का कोर्स ले लो या ऐसा कर लो वैसा कर लो, है ना, that is your choice. But फिर भी आप अगर यहाँ पे हो ना, तो या तो आपको मजा आ रहा है <laughs> या तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। मतलब ऑब्वियस सी बात है, मजा तो घंटा आ रहा हो, बट आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। और इन सब चीज़ों का कोई फायदा नहीं होता बेटा कि ये बेस्ट है वो बेस्ट है। जब आज से दो तीन साल बाद तुम सोचोगे ना कि यार मैं कर क्या रहा था टेंथ ग्रेड में, तो तब तुम्हें रियलाइज होगा कि, और जो टॉपर होगा ना वो कभी ऐसा नहीं करता है, उसको तो जहां से पढ़ना वो पढ़ रहा है, अपना मजे से पढ़ रहा है, है ना। बट जो कुछ बच्चे होते हैं ना, तुम जैसे जो कुछ बच्चे होते हैं वो ऐसे ही करते हैं और फिर उसके बाद वो बहुत रिग्रेट फील करते हैं, बहुत रिग्रेट फील करते हैं। एंड I am very proud कि जितने भी बच्चे हमारे बैच में होते हैं ना, जितने भी बच्चे यहाँ पे बैच बैठते हैं ना, तो वो किसी भी दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाके ऐसा नहीं लिखते कि Vedantu is best, Vedantu heart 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 heart, है ना। और मैं कभी सिखाऊंगा भी नहीं। और अगर मुझे कोई बच्चा दिख गया ना वहां पे किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे ऐसा बोलता हुआ, इस चैनल से ब्लॉक करवा दूंगा उसको, है ना, because I don't want to waste your time. Time सबसे ज्यादा प्रीशियस है, ठीक है। Now do whatever you want to do man, I will do this question, आ जाओ। <clears throat> And of course I will roast Abhishek sir also, आ जाओ जी। सो इस क्वेश्चन में आपके पास क्या है, the wheel of motorcycle of radius 35 centimetre, how many revolutions are required to travel a distance of 11 metre. देखो अब बहुत मस्त सी कहानी मेरे दिमाग में आई। एक मोटरसाइकिल है, मोटरसाइकिल का एक पहिया होता है, है ना, सर्कुलर शेप में होता है वो। कुछ कुछ बच्चों का आंसर भी आ गया है, है ना, कुछ कुछ बच्चों का आंसर भी आ गया, दैट इज वेरी गुड। तो यार देखो, अब आप लोगों को बताना है कि ये जो मोटरसाइकिल है इसका रेडियस जो है वो कितना है, 35 सेंटीमीटर इसका रेडियस है। और आपको बोला गया है कि 11 मीटर, जब ये व्हील 11 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, जब ये व्हील 11 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करेगा तो उसके कितने कंप्लीट रिवोल्यूशन हो जाएंगे। हाय खुशी। हम्म, तो यार मुझे तो ऐसा लगता है अगर उस मोटरसाइकिल पे अभिषेक सर बैठे होंगे तो क्या लगता है तुम्हें ये 11 मीटर भी चल पाएगा? तुम्हें नहीं लगता वो टायर पंचर हो जाएगा? हाँ, अगर अभिषेक सर उस मोटरसाइकिल पे बैठेंगे तो तुम्हें नहीं लगता वो टायर पंचर हो जाएगा, उसकी हवा निकल जाएगी शू करके, है ना? लगता है कि नहीं लगता है? कितने बच्चों को लगता है? वह नो कह रहे, कौन है ये, कौन है ये अभिषेक सर के दीवाने? नहीं लगता। अच्छा बेटा, अच्छा बिल्कुल लगता है, लगता है ना, वेरी गुड। अब बेटा जैसे कल मेरे वाली रोस्टिंग में मजे ले रहे थे ना, आज उनकी, उनकी रोस्टिंग में मजे लो, ठीक है ना? बोलो लगता है, बिल्कुल लगता है, ठीक है ना? अच्छा आ जाओ सर, आप पे केस हो सकता है <laughs> कोई बात नहीं, करने दो। तो यार ये आप लोगों के पास है। अब आप लोगों को ये बताना है कि 11 मीटर के डिस्टेंस पे, 11 मीटर का जब ये डिस्टेंस ट्रैवल करेगा तो इसके कितने रिवोल्यूशन होंगे। आपको बस एक चीज याद रखनी है यार, जो वन रिवोल्यूशन होता है, जो वन रिवोल्यूशन होता है एक चक्कर में, एक चक्कर में वो कि, किसके इक्वल होता है? पेरीमीटर के इक्वल होता है। One revolution is equals to perimeter के इक्वल। अब मान लो एक्स रिवोल्यूशन है, हमें नहीं पता कितने रिवोल्यूशन है, एक्स रिवोल्यूशन है, तो वो कितना हो जाएगा, डिस्टेंस कितना हो जाएगा। एक रिवोल्यूशन का जो डिस्टेंस होता है किसके बराबर होता है? पेरीमीटर के इक्वल। तो एक्स रिवोल्यूशन का डिस्टेंस कितना हो जाएगा? X into two pi R perimeter के इक्वल, है ना। तो डिस्टेंस कितना है ये, एक्स रिवोल्यूशन में डिस्टेंस कितना है? एक्स रिवोल्यूशन में डिस्टेंस है 11 मीटर। तो x into two into pi की वैल्यू बाईस बटे सात और रेडियस कितना है बेटा? 35 सेंटीमीटर, 35 सेंटीमीटर। तो 35 अपॉन हंड्रेड कर लेते हैं मीटर में कन्वर्ट करने के लिए। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टेन है ना। बाकी इस टेन को इधर भेज दो, ग्यारह इंटू दस और बाईस को नीचे भेज दो, ये आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। पांच revolution is the correct answer, five revolution is the correct answer. Are you from Uttarakhand? Yes Arjun Rawat, I am from Uttarakhand. Native is Uttarakhand, but, uh, uh, बचपन से मतलब दिल्ली में रहे और अब यहाँ पे बेंगलोर में बुला लिया तुम्हारे <laughs> ए के आर सर ने। <laughs> ए के आर सर अपनी वाइफ को बिठाकर राइड कर रहे थे। हाँ बिल्कुल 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 ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब। अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल। Find the area of circular playground is इतना। आपके पास कोई प्लेग्राउंड है बेटा जो कि सर्कुलर शेप में है, आपके पास कोई प्लेग्राउंड है बेटा जो कि किस शेप में है? सर्कुलर शेप में है। इसका एरिया आपको दिया गया है इतना। Find the cost of fencing this ground at the rate of 50 per metre. अब इस सर्कुलर ग्राउंड पे ना कुछ फेंसिंग करनी है, फेंसिंग करनी है, इस सर्कुलर ग्राउंड पे ना कुछ फेंसिंग करनी है। देखो कल अभिषेक सर बहुत मतलब बता रहे थे ना आपको कि जहां पे लड़कियां दिखती है वहां पे कुलदीप सर आपको जरूर मिलेंगे, है ना, कुछ कुछ ऐसा वो कुछ कुछ मतलब मेरा रोस्ट कर रहे थे। अब देखो आपको पता है बेटा ग्राउंड प्ले ग्राउंड है, है ना, तो बहुत सारी लड़कियां होंगी यहाँ पे, है ना, लड़कियां आती है, ऑब्वियस सी बात है, है ना, पार्क वगैरह में लड़कियां आती है। और इस पार्क में ना उन लड़कियों को ताड़ने देखने रोज आपके ए के आर सर भी आते थे, है ना। रोज कौन आते थे? आपके ए के आर सर भी इस पार्क में आते थे।
तो फिर हुआ क्या ना, एक दिन उनकी वाइफ ने देख लिया, यार ये जा कहाँ रहा है, सेम पांच बजे ये जाता कहाँ है, डेली डेली पीछा किया उन्होंने। तो फिर ये जो फेंसिंग लगवाई है ना, ये जो फेंसिंग लगवाई है ना, मैम ने लगवाई है ए के आर सर के लिए, ताकि वो घुस ना सके इस पार्क में, है ना। तो यस गाइस, तो कहानी थी कुछ इस प्रकार से। अब जो कॉस्ट ऑफ फेंसिंग है बस वो निकालनी है आपको। एक मीटर की जो कॉस्ट है, एक मीटर फेंसिंग की जो कॉस्ट है वो पड़ी है उनको पचास रुपए। तो अब आपको टोटल कॉस्ट बता, बतानी है, टोटल कॉस्ट बतानी है, ठीक है ना, कि कितनी टोटल कॉस्ट लगेगी इस पूरी की पूरी फेंसिंग में, ठीक है भैया, इसीलिए बोल रही, अच्छा ऊपर चला गया वो। टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग कितनी लगेगी, है ना। तो बेचारे ए के आर सर अब सुंदर सुंदर कन्याओं को नहीं देख पाएंगे, feeling sad for him. Ma'am ने पूरा का पूरा बाउंड्री लगा दिया है यहाँ पे, ठीक है, आ जाओ। तो यार आप लोगों के पास एरिया ऑफ सर्कुलर एरिया दे रखा है, इस पूरे के पूरे सर्कल का एरिया ऑफ सर्कल आपको दिया गया है, एरिया ऑफ सर्कल आपको दिया गया है कितना, two two one seven six centimetre square. अब देखो कॉस्ट कैसे निकालोगे, देखो टोटल कॉस्ट जो होगी वो कैसे निकलेगी। टोटल कॉस्ट उसने आपको बोला है कि एक मीटर पे, एक मीटर की जो कॉस्ट है वो कितनी है बेटा, पचास रुपए है, पचास रुपए है, एक मीटर की कॉस्ट पचास रुपए है, ठीक है ना। अगर एक मीटर की कॉस्ट पचास रुपए है तो पूरे के पूरे सर्कुलर ग्राउंड पे जो फेंसिंग लगेगी कितने मीटर पे लगेगी, कितने मीटर पे लगेगी, क्या कवर हो रहा है इसमें, circumference कवर हो रहा है। तो क्या कवर हो रहा है, पेरीमीटर या circumference कवर हो रहा है। तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, जितना भी उसका पेरीमीटर होगा इंटू पचास। अब पेरीमीटर के लिए आपको रेडियस पता होना चाहिए, क्या आपको रेडियस पता है? रेडियस तो पता ही नहीं, रेडियस तो पता ही नहीं। तो एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है आप लोगों के पास, pi r square is equals to double two one seven six. क्या कोई बच्चा मुझे रेडियस निकाल के दिखा सकता है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में एक बारी मुझे रेडियस बता दो यार कितना आया है। क्या किसी बच्चे का रेडियस आया है? क्या किसी बच्चे का रेडियस आया है? Double two one seven six into seven divided by twenty two. अगर मैं इसको इलेवन से कट करूंगा, टू इलेवन टू ज़ा, फिर, अ, इलेवन, कितना आया रेडियस? एटी फोर। पक्का एटी फोर है भाई, तो मैं एटी फोर लिख दूं सीधा, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं 84, ठीक है, पक्का 84 है ना, एक बार चेक कर लेते हैं रेडियस 84 है या नहीं है। हाँ ठीक है गाइस, तो रेडियस आप लोगों के पास आ रहा है कितना, 84 आ रहा है, है ना, 84 आ रहा है, ठीक है, ठीक है जी। तो रेडियस आप लोगों के पास आ गया 84 सेंटीमीटर। अब अगर रेडियस आपको पता चल गया तो 2 इंटू पाई की वैल्यू 22 अपॉन सेवन इंटू are, are कितना है 84 इंटू 50। अच्छा बाय द वे बस इसका, इसका फैक्टराइजेशन कर लेना यार, निकल जाएगा आप लोगों का, ठीक है ना। अच्छा 7 से अगर मैं इसको कट करने की कोशिश करूं तो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। अब इनको मल्टीप्लाई कर दो यार, आ, 50 को इससे मल्टीप्लाई करोगे 100 होगा और 22 इंटू बारह होगा। तो अगर मैं इनको मल्टीप्लाई करूं 22 और 12 को तो 22 इंटू ट्वेल्व आपके पास कितना हो जाएगा, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, दो सौ चालीस प्लस बीस दो सौ साठ, तो दो सौ साठ और दो जीरो और लगा दो, तो इतना आ रहा है यार, छब्बीस हज़ार रुपये का कॉस्ट आ रहा है, छब्बीस हज़ार, सॉरी, छब्बीस हज़ार चार सौ, छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये का कॉस्ट आ रहा है, है ना, छब्बीस हजार चार सौ रुपये का कॉस्ट आता है। सर मीटर में कन्वर्ट करना, <gasps> यस गाइस ये आप लोगों के पास सेंटीमीटर में था, आपको इसको, अच्छा बाय द वे आप इसको सीधा 100 से डिवाइड कर सकते हो, है ना। तो अगर आपको इसको मीटर में कन्वर्ट करना है तो इसको 100 से डिवाइड कर दो, ये जो भी आपका रेडियस था, है ना, जो भी आपका रेडियस था बस इसको 100 से डिवाइड कर दो, 100 से डिवाइड कर दो, ये कट जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा कितना, बस यही बच रहा है क्या, यही बच रहा है, लेट्स सी, यही बच रहा है, हाँ two sixty four rupees, two sixty four rupees. तो टू सिक्सटी फोर रुपये खर्च करके इस पे ये लगाया गया, ठीक है ना। सब सर आप भी उसी पार्क में थे क्या बेटा? प्लान तो मेरा ही था, मैंने ही तो मैम को बताया कि ए के आर सर जाते हैं रोज 5 बजे उस पार्क में, ठीक है ना। तो फिर मैम ने बोला अच्छा अभी लगवाती हूँ फेंसिंग। अब फेंसिंग लगाने से दिक्कत ये हो गई, ए के आर सर बाहर रह गए और मैं अंदर फंस गया, है ना। तो चलो जी आ जाओ, <coughs> आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। बहुत सिंपल सा सवाल है। The radius of a circular, the radius of a circle with centre O is the seven centimetre, radii O A and O B are drawn at right angle to each other, find the area of minor segment and major segment. अब देखो सेगमेंट वाला सवाल आया, देखो सर्कल है ये आपके पास, सर्कल है आपके पास, ठीक है, सर्कल है, ठीक है। इसका सेंटर जो है वो आपके पास ओ है, ओ ए एंड ओ बी जो है वो रेडियस है और ए बी जो है आपके पास सेगमेंट है। ये आपके पास इस तरीके से सेगमेंट दिया गया है, ठीक है जी। थोड़ा सर्कल कट रहा होगा शायद आपकी स्क्रीन से, ठीक है। अच्छा ये आपके पास दिया गया 7 सेंटीमीटर, ये 7 सेंटीमीटर बोला गया है क्या कि ये 90 डिग्री का एंगल है, तो आपको माइनर सेगमेंट भी निकालना है, मेजर सेगमेंट भी निकालना है।
देखो माइनर सेगमेंट आप कैसे निकालोगे, मैंने आपको बताया है। एरिया ऑफ सेक्टर फटाफट से निकाल दो यार एक बारी, area of minor segment, area of minor segment, minor segment का जो एरिया है, माइनर सेगमेंट का जो एरिया है वो आपके पास निकलेगा कैसे, area of sector minus area of triangle, area of triangle है ना। एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है बेटा, theta upon 360 into pi r square, pi r square minus area of triangle क्या हो जाएगा, मैंने बोला था राइट एंगल ट्राइंगल होगा तो half into base into height, base भी रेडियस है, हाइट भी रेडियस है, ठीक है। इसको कट करोगे 4 पे कट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके पास one by four into twenty two by seven और रेडियस कितना है सात इंटू सात minus one by two into सात इंटू सात। तो यार देखो कट रहा है तो काटो, है ना, टू ग्यारह, तो ये आपके पास बचा eleven into seven divided by two minus one by two into seven into seven. तो देखो यार सेवन अपॉन टू कॉमन आ रहा है, सेवन अपॉन टू कॉमन आ रहा है, तो सेवन अपॉन टू आपने क्या कर दिया, कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचा ग्यारह और यहाँ पे बचा सात, तो ये आपके पास बच गया कितना, seven upon two into four. तो इससे कट करोगे सेवन, अ, अ, टू ज़ा फोर्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आप लोगों के पास माइनर सेगमेंट का एरिया आ गया 14, है ना, माइनर सेगमेंट का एरिया आ गया आपके पास, ठीक है, ये आ गया। अच्छा, अब उसके बाद आप लोगों को निकालना है मेजर सेगमेंट का area, major segment, area of major, major segment, major segment का एरिया आप कैसे निकालोगे, मेजर सेगमेंट का एरिया आप लोग निकालोगे कैसे बेटा, या तो सर्कल के एरिया से ट्रायंगल का, सॉरी माइनर सेक्टर का एरिया माइनस कर दो, है ना, area of circle, area of circle minus area of minor segment, है ना, माइनर सेगमेंट का एरिया माइनस कर दो, बहुत सिंपल सी कहानी है। तो बस यूँ तो अकेला ही अक्सर मैं गिर के संभल सकता हूँ, ठीक है। अ, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और, अ, वन फिफ्टी फोर हो जाएगा, वन फिफ्टी फोर माइनस फोर्टीन तो वन फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है जी, ऐसे कर दोगे, ठीक है। अरे ठीक है चचा, आओ भैया, इसीलिए बोल रही थी सबसे ज्यादा गाली मैं खाऊँगी आपसे। अच्छा हाँ मिलो बेटा तुम पेड सेशन में, Drona बैच में मिलो जरा मुझे, सबसे बदला लूँगा मैं, ठीक है। आ जाओ अगला सवाल। A paper is in the form of a rectangle ABCD। कह रहे कि यार एक पेपर है, एक पेपर है which is in the form of a rectangle, है ना, और ये वही पेपर है जिस पेपर पे अभिषेक सर ने आलिया भट्ट को लव लेटर लिख के दिया था और उसने फाड़ के ऐसे फेंक दिया, सच्चाई है ये, झूठ नहीं बोल रहा, ये हुआ है, ये सच्ची घटना पे आधारित है, ठीक है। आ जाओ। A paper is in the form of a rectangle which is A B C D, A B C और ये डी, ठीक है। ए बी आपके पास दिया गया है 20, अच्छा बी इधर लिख दो, सी इधर लिख दो, डी इधर लिख दो। ए बी दिया गया है 20 बेटा, और, अ, बी सी आपके पास दिया गया 14, तो ये भी होगा 20 और ये भी होगा कितना 14 सेंटीमीटर, ठीक है, ठीक है। हाँ, एंड में भैया डांस करना पड़ेगा। अच्छा, हम्म, और कुछ? Haters will say it's fake, या hater will say it's fake, but ये सच्ची घटना पे आधारित है। वही रेक्टेंगल, वही रेक्टेंगुलर पेपर है ये, जिसकी लेंथ 20 सेंटीमीटर है और, अ, विड्थ इसकी 14 सेंटीमीटर है, जिस पे सर ने प्रेम पत्र लिखा था और उसने फाड़ फूड़ के लगा दिया आग उस पे, ठीक है। आ जाओ। तो अब आपके पास क्या बोला गया, a semi circular portion with BC as the diameter. एक सेमी सर्कुलर पोर्शन है जिसमें बीसी क्या है आपका डायमीटर है। BC is what, BC is the diameter. Find the area of remaining part. जो रिमेनिंग पार्ट है आपके पास, जो रिमेनिंग पार्ट है आपके पास ये वाला, आपको इसका एरिया निकालना है। आपको क्या निकालना है, इसका एरिया निकालना है, रिमेनिंग पोर्शन का एरिया निकालना है। कैसे निकालोगे, देखो बहुत सिंपल सी कहानी है। आप क्या करोगे, area of rectangle, area of rectangle minus area of semi circle कर दोगे, है ना। सेमी सर्कल पूरे के पूरे रेक्टेंगल से सेमी सर्कल का एरिया निकाल दोगे, है ना। तो अब आप लोगों के पास जब आप इसको करोगे ना, एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होगा, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, और minus area of semi circle क्या हो जाएगा, अ, पाई आर स्क्वायर अपॉन 2, ये आपके पास सेमी सर्कल का एरिया हो जाएगा। सो इन दोनों को मल्टीप्लाई कराओगे, 14 टू ज़ा 28, तो ये तो हो गया यार 280 माइनस पाई की वैल्यू 22 अपॉन 7, रेडियस आपके पास कितना है 40, सॉरी डायमीटर कितना है 14, तो रेडियस हो जाएगा 7 इंटू 7 डिवाइडेड बाई 2, ये वाला 2, 7 से 7 काटा, 11 से इसको काटा, सो 11 इंटू 7 कितना हो जाएगा 280 माइनस 77, 280 से अगर मैं 77 सब्ट्रैक्ट कर दूं तो 203 कह रहे कुछ कुछ बच्चे, तो 203 सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया बचा हुआ है। और ये वही बचा हुआ एरिया जब आलिया भट्ट ने जलाया था ना उसको फाड़ फूड़ के, तो बस इतना ही पोर्शन बच गया था। और ये अभी भी ए के आर सर रखे हुए हैं अपने पास यादों में। ये वही पेपर है, आधा तो जला दिया, इतना छोड़ दिया, ये जो जलने के बाद जो बचा हुआ था ना, इसका तो राख हो गया है ना। तो ये जो बचा हुआ था ये, ये ठीक है जी, आ जाओ गाना गाइए ए के आर सर को डेडिकेटेड करते हुए। हाँ जरूर गाएंगे, जरूर गाएंगे, एंड में गाएंगे, सबका बदला लूंगा आज मैं।
आ जाओ। तो the perimeter of a sector of a circle of radius 5.2 centimetre is इतना, find the area of sector. बहुत बढ़िया सवाल है गाइस, और ट्रस्ट मी दो मार्क्स का ये सवाल मैंने बहुत सारे सैंपल पेपर में देख लिया, बहुत सारे सैंपल पेपर में। क्या बोलता है, the perimeter of the of a sector of a circle of radius इतना। कह रहा है कि आपके पास कोई सर्कल है जिसका पेरीमीटर कितना है, रेडियस, रेडियस है आपके पास कितना 5.2 सेंटीमीटर, और उसका पेरीमीटर आप लोगों के पास कितना है बेटा 16.4 सेंटीमीटर। द पेरीमीटर किसका, सेक्टर का पेरीमीटर, किसका पेरीमीटर, सेक्टर का पेरीमीटर, सेक्टर का पेरीमीटर। अब ध्यान से समझना भैया, सेक्टर का पेरीमीटर क्या होता है। सर्कल है, सर्कल का ये रेडियस है, अरे बबुआ देखो ये है, ये सेक्टर है आपके पास। तो सेक्टर के अगर मैं पेरीमीटर की बात करूं बेटा, सेक्टर के अगर पेरीमीटर की बात करूं तो पेरीमीटर होगा ये वाला डिस्टेंस विच इज रेडियस, ये वाला डिस्टेंस विच इज रेडियस और प्लस ये वाली आर्क। पेरीमीटर क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड्स ना। तो ये जो फिगर है पेरीमीटर ऑफ सेक्टर क्या होगा, इसको याद रखना बेटा, पेरीमीटर ऑफ सेक्टर अगर कभी भी आ जाए तो वो क्या होगा, radius plus radius plus length of arc, length of arc, ये आपके पास पेरीमीटर होगा। तो रेडियस कितना है आप लोगों के पास बेटा 5.2 सेंटीमीटर, दूसरा रेडियस कितना है 5.2 सेंटीमीटर, और लेंथ ऑफ आर्क आपके पास कितना होता है बेटा थीटा अपॉन 360, थीटा दिए हैं, थीटा नहीं दिए हैं, theta upon 360 into pi r square, और पेरीमीटर ऑफ सेक्टर कितना दिया गया है 16.4। ये चीज है। अब ये 16.4 एज इट इज रहेगा बेटा, 5.2 प्लस 5.2 तो ये हो जाएगा 10.4 plus theta upon 360 into pi की वैल्यू 22 अपॉन 7 है गाइस, रेडियस की वैल्यू कितनी है आप लोगों के पास 5.2 इंटू 5.2। अच्छा एक काम करते हैं, देखो आपको क्या निकालना, आपको एरिया ऑफ सेक्टर निकालना है ना, find the area of sector, find the area of sector. अब देखो थोड़ा सा अमेजिंग सा करते हैं इसको। एरिया ऑफ सेक्टर में क्या होता है, एरिया ऑफ सेक्टर में क्या होता है, एरिया ऑफ सेक्टर में आप लोगों के पास हो जाता है क्या, theta upon 360 into pi r square, ये होता है ना theta upon 360 into pi r square. तो इसको मैं क्या ऐसे लिख सकता हूं, थीटा अपॉन 360 इंटू पाई। अच्छा बाय द वे ये लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला ये नहीं होता है गाइस, टू पाई आर होता है ना, टू पाई आर होता है, है ना, two pi r. So theta upon 360 pi r into r ऐसे लिख सकते हैं ना। तो ये क्या है, लेंथ ऑफ आर्क क्या है, थीटा अपॉन 360 into two pi r. अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, theta upon 360 into two pi r, ठीक है, ध्यान से। ये 10.4 अगर इधर आएगा तो 16.4 माइनस 10.4 हो जाएगा, is equals to theta upon 360 into pi r into two. ये 2 को बस मैंने पीछे शिफ्ट कर दिया, क्यों किया अभी बताऊंगा। तो इन दोनों को माइनस करोगे 6 आ जाएगा, 2 इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो ये theta upon 360 into pi r की वैल्यू आ जाएगी। Theta upon 360 into pi r की वैल्यू कितनी आ गई है, 2। और आपको एरिया ऑफ सेक्टर में क्या चाहिए, आपको एरिया ऑफ सेक्टर में चाहिए theta upon 360 into pi r into r, और theta upon 360 into pi r इसकी वैल्यू आपने निकाल दी है 2, तो इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो 2, और रेडियस कितना है 5.2, तो ये आ जाएगा आपके पास 10.4 सेंटीमीटर स्क्वायर। गलत किया है क्या कुछ? ओ three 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 three, ये नीचे 2 है, 2 मैंने 3 लिख दिया है ना, 3, तो ये आ जाएगा आपके पास कितना, 15.6 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, 15.6 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ठीक है जी, amazing amazing, all the very best Shivangi ji, all the very best Shivangi ji. हाँ देखा वो मैंने राधिका, सैनिटाइजर पी लो, कोरोना हो गया तो सैनिटाइजर पी लो। <laughs> आ जाओ अगला सवाल, और बहुत ब-, बढ़िया सवाल था यार ये, है ना। आ जाओ अगला सवाल आप लोगों के लिए कुछ इस प्रकार से, क्या कहता है कि आपके पास, अच्छा एंड में मेंटी भी होगा गाइस, है ना, अभी 2-3 सवाल और बचे हुए हैं, फिर उसके बाद मेंटी खेलेंगे अपन लोग। कह रहे हैं कि आपके पास एक स्क्वायर था और, अ, मतलब एक, अ, सेमी सर्कल, मतलब इस तरीके से ओ ए बी सी इंस्क्राइब्ड एक क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट मतलब जब एंगल 90 डिग्री का बनता है, और उसके अंदर एक स्क्वायर है जिसकी साइड आपको दी गई है कितनी, 20, ये 20 है, ये भी 20 है, ये भी 20 है। आपको इस शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। देखो शेडेड रीजन का जो एरिया होगा, एरिया ऑफ शेडेड रीजन, वो कैसे निकलेगा आपके पास, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, जो पूरा का पूरा क्वाड्रेंट है उसका area minus area of square, square का एरिया। और ये जो क्वाड्रेंट है ना बेटा, ये सेक्टर ही है, एक ऐसा सेक्टर जब आपके पास एंगल 90 डिग्री का हो जाए ना तो वो आपके पास, अ, क्वाड्रेंट कहलाता है। तो theta upon 360 into pi r square, ये सेक्टर का एरिया होता है, माइनस एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड का स्क्वायर, ए मान लो साइड है, साइड का स्क्वायर। अब यार क्या मुझे रेडियस पता है? क्या कोई बच्चा मुझे रेडियस बता सकता है रेडियस कितना है? क्या कोई बच्चा मुझे रेडियस बता सकता है? भैया आप मेरे स्कूल में आ जाओ प्लीज, वहां कुछ समझ नहीं आता।
Thank you so much, very good very good very good. कुछ कुछ बच्चे कह रहे हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं है बिटुआ रेडियस। देखो रेडियस है यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस, ये रेडियस कहलाता है बेटा, ये रेडियस है, है ना। सर्कल के सेंटर से ये यहां तक का डिस्टेंस, ये रेडियस है। ट्वेंटी तो सिर्फ इतना है, ट्वेंटी तो सिर्फ इतना है, रेडियस तो आपका पूरा यहां से लेके यहां तक होना चाहिए ना, तो ये डिस्टेंस रेडियस है। तो आपने क्या किया, ये जो ट्राइंगल बन रहा था नीचे ट्वेंटी था, ये वाला साइड भी ट्वेंटी था क्योंकि स्क्वायर है, इसका ये वाला साइड भी ट्वेंटी होगा, ये भी ट्वेंटी होगा, और ये हाइपोटेन्यूज आप निकाल लो, यही हाइपोटेन्यूज आपका रेडियस है। तो जब आप पाइथागोरस थ्योरम से निकालोगे ना तो ट्वेंटी रूट टू आ जाएगा। पाइथागोरस थ्योरम आती होगी शायद आपको, तो आप ट्वेंटी रूट टू रेडियस निकाल लोगे। तो इसको काटोगे तो यार ये तो हो जाएगा वन अपॉन फोर, पाई की वैल्यू आ जाएगी आपके पास कितनी, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। रेडियस कितना है भैया, रेडियस है हमारे पास twenty root two, twenty root two, और साइड कितना है बेटा, स्क्वायर का साइड कितना है, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। अब देखो कैलकुलेशन को कैसे इजी करना है, कैलकुलेशन को कैसे इजी करना है, देखो ध्यान से देखो, ट्वेंटी यहां पे भी है, यहां पे भी है, यहां पे भी है और यहां पे भी है, तो ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी कॉमन ले लो। ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी हम क्या किए, कॉमन ले लिए, ठीक है। इसको कट करोगे तो ये इलेवन होगा, ये टू होगा, तो यानी कि यहां पे बचेगा eleven upon two into seven, है ना, टू और सेवन नीचे, root two into root two कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, माइनस यहां पे कितना बचेगा, वन बचेगा, सब कुछ बाहर आ गया। तो टू से कट कर दो तो ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी और ब्रैकेट के अंदर eleven upon seven minus one हो जाएगा। बहुत सिंपल है। तो ट्वेंटी से ट्वेंटी को मल्टीप्लाई किया, इसको सॉल्व करोगे eleven minus seven upon seven, तो ये आ जाएगा चार सौ इंटू चार डिवाइडेड बाई सेवन, यानी कि सोलह सौ अपॉन सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक ही है sir. Will difficult problem will, मतलब आपने आज बहुत इग्नोर करिया किया है मुझे। अरे नहीं नहीं खुशी बेटा, ऐसे कैसे। बाय the way खुशी मेरी एक सिस्टर है, उसका नाम भी खुशी है। हेलो रणवीर, रणवीत, तुसी सिंगल हो? बताओ भाई, सुल्तान जी कुछ पूछ रहे हैं, रणवीत आप सिंगल हो या नहीं? अगला सब क्या गलत हो रहा है भाई, गाइस कुछ गड़बड़ है, कहाँ पे गड़बड़ किया है मैंने? ओ पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर लेने को बोला है यार उसने, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर लेने को बोला है गाइस, बट हमने इतना कर दिया। मैं एक बार ही चेक कर लेता हूँ कि क्या ये उसी के अप्रॉक्स आ रहा है। हाँ, आ, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर बोला है, बट करना ऐसा ही है, इट्स ओके। मैं एक बार ही चेक कर लेता हूँ उसी के अप्रॉक्स आ रहा है क्या।
हाँ 228 पॉइंट समथिंग आ रहा है ना, हाँ ठीक है, ठीक है, इतना भी ठीक है। हाँ बस पाई की वैल्यू अगर आप 3.14 सब्सटीट्यूट करोगे तो इतना आ जाएगा आपके पास एग्जैक्ट। ठीक है जी, आ जाओ। ठीक है सर, आप ये सेशन अपलोड करोगे क्या? आ, सेशन कौन सा वाला सेशन बेटा, मतलब मैं समझा नहीं कौन सा वाला सेशन अपलोड करना है, कहाँ करना है। देखो again one of the very good example, uh, question guys, and जैसा कि मैंने आपको बोला था areas of combination of figure के क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा आपको, तो ये area of combination of figure का ही क्वेश्चन है। क्या कहता है, A B C D is a square of side 14 centimetre. A B C D एक स्क्वायर है जिसकी साइड कितनी है बेटा, 14 सेंटीमीटर। ये 14 है, ये 14 है, ये 14 है। आपको ये शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। अगर उसके ये, ये, ये जो बन रहे हैं ये सेमी सर्कल जो है, ये चार सेमी सर्कल है, तो यार आप बस एक चीज को ध्यान रखो, आप बस एक चीज को ध्यान रखो कि ये वाला जो पोर्शन है आपका, ये फर्स्ट हो गया, ये इधर वाला मैंने सेकंड मान लिया, इधर वाला मैंने थर्ड मान लिया और इधर वाला मैंने फोर्थ मान लिया। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन है क्या? एरिया ऑफ शेडेड रीजन की अगर मैं बात करूं, जो एरिया आपको निकालना है एरिया ऑफ शेडेड रीजन, तो शेडेड रीजन का जो एरिया है वो क्या है बेटा, area of first plus second plus third plus fourth. इन चारों पार्ट्स को अगर मैं ऐड कर दूं तो मेरे पास शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। ठीक है बेटा, आ जाओ। अब क्या करना है, ध्यान से देखना। ये आपके पास एक स्क्वायर था, इस स्क्वायर से ये आपके पास एक सेमी सर्कल था, ये आपके पास दूसरा सेमी सर्कल था, ये आपका फर्स्ट पोर्शन था, ये आपके पास सेकंड पोर्शन था। तो अगर इस स्क्वायर से मैं इन दोनों सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर दूं तो फर्स्ट और सेकंड का एरिया नहीं मिलेगा क्या मुझे? मतलब मैं ये एरिया माइनस कर देता हूं और ये एरिया भी माइनस कर देता हूं स्क्वायर से, तो फर्स्ट और सेकंड का एरिया मिल जाएगा ना मुझे, है ना। तो बस वही करना है मुझे। तो area of first plus second, first plus second का जो एरिया होगा वो किसके इक्वल है बेटा? Area of square minus area of two semi circle, two semi circle. तो एरिया ऑफ स्क्वायर कितना हो जाएगा, साइड कितनी है 14 है, तो 14 इंटू 14, और सेमी सर्कल का एरिया कितना होता है पाई आर स्क्वायर अपॉन 2। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा निकालने की कोशिश करूं तो 14 इंटू 14 माइनस पाई की वैल्यू कितनी है 22 अपॉन 7 इंटू रेडियस कितना है, डायमीटर अगर 14 है तो 7 इंटू 7 ये हो जाएगा, and divided by 2, 196 minus 77, 196 subtract करोगे 77 से तो फर्स्ट प्लस टू का एरिया कितना आ जाएगा भैया, फर्स्ट प्लस टू का एरिया कितना आ जाएगा? टू सेमी सर्कल है तो एक से, या हाँ वैसा भी कर सकते हैं आप। ओ टू, अच्छा हुआ याद दिला दिया, टू सेमी सर्कल्स है, है ना, तो टू से टू काट दोगे आप तो ये आ जाएगा आपके पास गाइस ट्वेंटी टू इंटू सेवन, है ना। ये थोड़ा सा और यहाँ पे कुछ और हुआ है, है ना, इंटू टू भी था तो ये आ जाएगा आपके पास twenty two into seven, twenty two into seven आप लोगों के पास हो जाता है वन फिफ्टी फोर। तो वन फिफ्टी फोर अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये आ जाएगा आपके पास दो और नौ में से पाँच गए तो चार, सो फोर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर आप लोगों के पास आ जाएगा फर्स्ट और सेकंड का एरिया। उतना ही आपके पास थर्ड और फोर्थ का भी एरिया आएगा, उतना ही आपके पास थर्ड और फोर्थ का भी एरिया आएगा। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन कितना हो जाएगा आपके पास, 42 प्लस 42 और 42 प्लस 42 कितना आ जाएगा, 84 सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना आना चाहिए। 84 is the final answer. 84 guys, 84, 84 is the correct answer. ठीक है जी, चलो हाँ, कहां पे हैं हम, यहां पे हैं, ठीक है। चलो फटाफट से करते हैं, इसके बाद मेंटी भी खेलना है ना, आ जाओ। In a circle of radius 21 centimetre, अगर आप लोगों के पास कोई सर्कल है जिसका रेडियस 21 सेंटीमीटर है, है ना, an arc an angle is 60 degree, 60 degree का एंगल है, find the area of sector formed by the arc, also find the length of arc. I don't think so मुझे इसमें कुछ बताने की जरूरत है। आपके पास एंगल दिया है, रेडियस दिया है, सब कुछ दिया है, लेंथ ऑफ आर्क भी निकाल लोगे, एरिया ऑफ सेक्टर भी निकाल लोगे। निकाल लोगे या नहीं निकाल पाओगे एक बारी फटाफट से मुझे बता दो। भैया मैंने आपको इंस्टा पे मैसेज किया और आपने देखा भी नहीं, सो सॉरी श्रवणी, देख लूंगा मैं। कराने की जरूरत है या नहीं, कर लोगे? ठीक है, इसको स्किप करते हैं फिर, है ना, क्योंकि कर लोगे आप, लेंथ ऑफ आर्क और सब कुछ दिया हुआ है। ये क्वेश्चन बढ़िया यार, ये क्वेश्चन बढ़िया, किसी बच्चे को ये क्वेश्चन आता है, अमेजिंग क्वेश्चन है ये, बहुत अमेजिंग क्वेश्चन है, बहुत अमेजिंग, शायद आप लोगों ने किया भी होगा। कह रहे हैं कि यार आपके पास एक ट्राइंगल है, आपके पास एक ट्राइंगल है और उस ट्राइंगल के तीनों वर्टिसेस पे, उस ट्राइंगल के तीनों वर्टिसेस पे इस तरीके से कुछ कुछ Circles हैं, कुछ कुछ Circles हैं, और इन सभी Circles को जब मैं हटा दूंगा, इन सभी Circles का ये वाला पोर्शन, मतलब ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन जब मैं रिमूव कर दूंगा इस ट्राइंगल से, जब मैं ये वाला पोर्शन रिमूव कर दूंगा तो आपको इन तीनों पोर्शन का एरिया निकालना है with vertices A B C of triangle ABC with radius 14 centimetre. इसका रेडियस कितना है 14, ये भी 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 14, है ना। Three portion of the triangle so formed are removed. ये जो रिमूव्ड एरिया होगा इसका एरिया निकालना है। किस किस बच्चे को ये आता है? यस यस खुशी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। भैया डैड मना कर रहे हैं Drona लेने के लिए, क्या करूं?
डैड को मनाओ, डैड को बोलो अगर आप चाहते हो मैं पास होऊं <laughs> तो लेने दो, है ना। अमेजिंग। किस किस को आता है? ठीक है, कुछ कुछ बच्चों को आता है, कुछ कुछ बच्चों को नहीं आता, बट बहुत बढ़िया सवाल है गाइज। आपको पता है कि ये सेक्टर है, ये क्या है? सेक्टर है। तो आपको क्या करना है, area of removed portion, removed portion जो है वो किसके इक्वल होगा? पोर्शन जो है वो इन तीनों सेक्टर के, इसको अगर मैं फर्स्ट मान लूं, इसको सेकंड मान लूं, इसको थर्ड मान लूं, area of, area of first plus second plus third, तीनों सेक्टर के एरिया के इक्वल होगा, तीनों सेक्टर के एरिया के इक्वल होगा। और एरिया ऑफ सेक्टर, अगर मैं फर्स्ट वाले का एरिया निकालूं, एरिया ऑफ फर्स्ट सेक्टर, अगर मैं फर्स्ट सेक्टर का एरिया निकालूं तो वो क्या हो जाएगा बेटा, वो क्या हो जाएगा? थीटा अपॉन 360। थीटा तो हमें पता नहीं, इसको एंगल ए मान लेते, theta upon 360 into pi r square. Radius तो पता है पर एंगल नहीं पता, रेडियस तो पता है पर एंगल नहीं पता। दूसरे वाले का निकालू एरिया ऑफ सेकंड सेक्टर, अगर सेकंड सेक्टर का एरिया तो B upon 360 into pi r square, angle नहीं पता। Area of third sector, area of third sector, तीसरे सेक्टर का एरिया अगर मैं देखूं तो C upon 360 into pi r square. अब यार मुझे एंगल नहीं पता, क्या करूं मैं, क्या करूं अब इसके बाद, इसके बाद क्या करूं, एक बारी फटाफट से बता दो मुझे क्या करना है इसके बाद। मैं चली बाइक चलाने, बाय बच्चों। अरे वाह एरी सर इक्विलेटरल ट्रायंगल है। नहीं नहीं बेटा, ये बोला थोड़ी ना उसने इक्विलेटरल ट्रायंगल है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे एंगल को, थीटा को 60 डिग्री मान लेते हैं। अरे प्रभु, अरे प्रभु, हाँ हाँ, देखो इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो आपके पास ये जो सर्कल है ना बेटा, ये ऐसा है, ऐसा है, मतलब ऐसा भी तो हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो टच कर रहे हो, मैंने टच करवा दिया बट जरूरी नहीं है वो टच कर रहे हो, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है वो, ठीक है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है। साइन से अ ह ह ह, यहाँ पे थोड़ी सी शायद मेरे से भी गलती हो गई है, मैं आपको एक बारी फिर दोबारा से फिगर दिखा देता हूँ। ये फिगर ऐसा है बेटा, ऐसा ऐसा, ये फिगर कुछ कुछ ऐसा है, ये है, तो ये सर्कल, ये सर्कल और ये सर्कल। अब ये 14 है, ये 14 है, ये ये 14 है, ये 14 है, ये 14 है और ये 14 है। ये सी है, ये बी है, ये ए। अब तो इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं दिख रहा ना, अब तो इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं दिख रहा ना। वेरी गुड धैर्य, वेरी गुड धैर्य। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं, है ना, बहुत सारे। Very good trade with Ravi, very good, very good, very good Aarohi, very good, very good.
Amazing guys, very good Simran, amazing amazing amazing. आपको क्या करना है, तीनों सेक्टर का एरिया ऐड करना है। तो अगर मैं तीनों सेक्टर का एरिया ऐड करूं, पहले वाले सेक्टर का क्या था A upon three sixty into pi R square, दूसरे वाले का क्या था B upon three sixty into pi R square, तीसरे वाले का क्या था C upon three sixty into pi R square. तो देखो pi R square upon three sixty मैं कॉमन ले लेता हूँ, pi R square upon three sixty मैंने क्या कर दिया, कॉमन ले लिया, और यहां पे क्या बचा A plus B plus C बचा, ठीक है। तो pi R square upon three sixty into A plus B plus C, A plus B plus C क्या है ये, ये ए है, ये बी है, ये सी है, तीनों एंगल्स का सम कितना है 180 डिग्री। 180 से इसको कैंसिल करोगे 2 पे डिवाइड होगा और ये आपके पास होगा पाई 22 अपॉन 7, रेडियस कितना था 14 इंटू 14 डिवाइडेड बाई 2, है ना। तो ये आ जाएगा आपके पास 2, काटोगे इसको इससे काट दो, है ना, 14 टू ज़ा 28, 280 प्लस 28, तो ये कितना हो जाएगा आठ जीरो तीन सौ आठ, तीन सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर आप लोगों का एरिया आ जाएगा, ठीक है बेटा। चलो so final question of this session, और ये आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन है आप लोगों के पास। Find the perimeter of the shaded region A B C D is a square. A B C D एक स्क्वायर है जिसकी साइड आप लोगों के पास 21 सेंटीमीटर दे रखी है। ये जो शेडेड रीजन है ना, ये वाला शेडेड रीजन, आपको इसका पेरीमीटर निकालना है, इसका पेरीमीटर, दोनों का पेरीमीटर, ठीक है, शेडेड रीजन का पेरीमीटर निकालना है, ठीक है जी। सो निकाल लेना शेडेड रीजन का पेरीमीटर। बाकी मेंटी पे चलते हैं अब। सो, इस सेशन के नोट्स अगर आपको पीडीएफ के फॉर्म में चाहिए तो वो टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, फॉलो मत करना, रिप्लाई नहीं करता हूँ मैं किसी को <laughs> मतलब कोई कोई अगर देख लेता हो तो कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो फटाफट से मेंटी पे आ जाते हैं, है ना, फिर टाटा बाय बाय खत्म करते हैं। यूं तो अकेला ही अक्सर मैं गिर। So yes guys, this is your Menti code, है ना। <coughs> फटाफट से आ जाओ सभी बच्चे, फटाफट से ज्वाइन कर लो, फटाफट से ज्वाइन कर लो। तो आपको ज्वाइन कैसे करना है, मेंटी डॉट कॉम पे जाना है, उसके बाद ये कोड पूछेगा तो ये कोड आपको यूज कर लेना है, है ना। सर आप नेक्स्ट क्लास में होमवर्क क्वेश्चन कराएंगे, आप कमेंट सेक्शन में आंसर कर देना इसका। हम्म, आज खुशबू मैम के साथ प्रैंक कॉल करो प्लीज। अरे खुशबू वैसे ही नाराज रहती है, तुम कह रहे हो उसके साथ प्रैंक कॉल करो।
आ जाओ जी, चलो देखते हैं कितने बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं। सो, काफी बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं। जिसको चने वाला बनाया गया वो आज खुद चने खा रहा है। हम्म, तो जैसे ये हंड्रेड क्रॉस हो जाएंगे फिर अपन लोग स्टार्ट करते हैं गाना। हम्म, बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, यूं बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए, तेरी नजदीकियों की खुशी। Why just breakup songs? No comments. चलो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आने वाला है कुछ इस प्रकार से, थ्री टू वन, चलो। So yes guys, this is your first question. Sir, why you are so cute? Because I eat chana, that is why I am so cute. भैया अभी भैया के लिए गाना गाओ। दुश्मन न करे दोस्त ने जो काम किया है, मुझको रोस्ट किया था कल, आज हमने तुमको किया है, है ना। So this song is dedicated to your favourite Abhishek भैया।
Sir why you are not taking we quiz? We quiz भी होता है बेटा, वी क्विज इवनिंग में होता है, अभी हम मेंटी करते हैं ना। चना खाते हुए चना छन्ना मेरे या नहीं, उनके लिए यही है। दोस्त दोस्त ना रहा, क्यों तुमने ऐसा किया, कल मुझे बहुत ही रोस्ट किया, उसका बदला आज हमने लिया। चलो आ जाओ। So yes guys, area of a circular ring formed by two concentric circles whose radius is इतना एंड इतना रिस्पेक्टिवली। कह रहा है कि आपके पास दो कॉन्सेंट्रिक Circles है, एक का रेडियस है बेटा 4.3 और एक का रेडियस है बेटा 5.7, है ना। तो आपको ये जो रिंग बन रही है इसका एरिया निकालना। तो क्या करना है, बड़े वाले सर्कल के एरिया से छोटे वाले सर्कल का एरिया माइनस कर दो, पाई कॉमन ले लो, तो capital R square minus small R square हो जाएगा। पाई का वैल्यू 22/7, रेडियस कितना है बड़े वाले का 5.7 का स्क्वायर माइनस 4.3 का स्क्वायर। अब देखो बहुत सारे बच्चे इसका स्क्वायर निकालते हैं, स्क्वायर मत निकालो बेटा, A square minus B square यानी कि A plus B into A minus A minus B, है ना। तो ये हो जाएगा आपके पास 22/7 इंटू, दोनों को ऐड करोगे तो ये, ये हो जाएगा यार छः चार दस इंटू, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो 0 पॉइंट कितना आ रहा है भाई, सही कर रहे हैं ना, 1.4 आना चाहिए शायद, है ना। ठीक है ठीक है, ये डेसिमल हटा दो, नीचे आ जाएगा, अ, 10, 10 से 10 काट दो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, twenty two into two forty four. देखो बहुत ईजी थी कैलकुलेशन, मुश्किल नहीं थी, बहुत आसान थी। चलो Debotri, then we have Swati, then we have Hardik, Prachi, Bhavya, Kullu भैया, कुल्लू सर की वाइफ। सच बताओ पक्का तुम ही हो क्या? Vaibhav, then we have Krish, Vidya. यहां क्या कर रही हो तुम? तुमको बोले थे ना हम, हमारे सेशन में मत आया करो। चलो गाइज अमेजिंग। अगला सवाल आप लोगों के लिए, भैया आपने हमें नहीं बुलाया भंडारे में। अरे यार आ जाओ, कुल्लू भैया की वाइफ क्विज जीत पाएगी क्या आज भी? क्या आपको लगता है आज भी मेरे लिए प्राउड मोमेंट होगा? बट गाइज ट्रस्ट मी, मैंने कोई क्वेश्चन वेश्चन कुछ नहीं बताया उसको, पर I don't know वो यहाँ पे क्या कर रही है। भैया अब हर्ष सर के लिए गाओ। हम्म, हर्ष सर तो बहुत अच्छे दोस्त है मेरे।
सुरभि मैम को प्रैंक कॉल करो। सुरभि मैम यार न्यू ईयर की छुट्टियों पे कहीं घूमने जा रखी है, एज you know Ambani है वो हमारे vedantu की क्वीन ऑफ vedantu है, है ना। तो वो अमेरिका गई हुई है घूमने न्यू ईयर के ट्रिप पे। बताओ हम लोग घर से बाहर नहीं जा पा रहे हैं, मैम हम अमेरिका के ट्रिप मार रही हैं। अमेजिंग गाइस। अरे प्लीज़ करो ना खुशबू मैम को कॉल, हमारे लिए इतना नहीं करोगे। सर कभी बंगलौर आऊँगा तो आपसे मिलने तैयार रहना। अरे बिल्कुल बिल्कुल। Abdullah Ahmad Khan. The area of the circle that can be inscribed in a square, कह रहे कि एक सर्कल, अच्छा अब मुझे जरा ये बताओ सर्कल के अंदर स्क्वायर है या स्क्वायर के अंदर सर्कल है? मतलब सर्कल, सर्कल के अंदर स्क्वायर ये फिगर बनेगा या फिर स्क्वायर के अंदर सर्कल ये फिगर बनेगा? ये फर्स्ट वाला बनेगा या सेकंड वाला बनेगा? कौन सा बनेगा बेटा, फर्स्ट वाला या सेकंड वाला? अमेजिंग, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया, सेकंड वाला फिगर बनेगा गाइस। कह रहे हैं कि आपके पास एक सर्कल है, सर्कल के, ओ सॉरी, आपके पास एक स्क्वायर है, स्क्वायर के अंदर सर्कल है। तो क्या कह रहा है, area of the circle that can be inscribed in a square of side six centimetre, छह सेंटीमीटर इस की वो है साइड है, ये भी छह, ये भी छह, ये भी छह। तो अगर मैं इस सर्कल का डायमीटर देखूंगा तो वो कितना हो जाएगा, छह। तो रेडियस कितना हो जाएगा बेटा उसका, रेडियस हो जाएगा तीन, तो रेडियस हो जाएगा तीन, तो तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, नौ पाई आ जाएगा। आओ देखें, कुल्लू सर की वाइफ तो दूसरे पे आ गई, क्या बात है लड़की, आ जाओ। सो ओ टॉप पे आ गई, क्या बात है, कुल्लू सर की wife. Then we have Hardik, Vaibhav, Krishna on goal, बुरी किस्मत, Sahaj, Divyanka Panda, then we have Johnny, then we have Unsolved and Anmol. तुम ही जीतना, आ जाओ जी। है कौन वैसे ये कुल्लू सर की वाइफ वाला कौन है बेटा ये? एक बारी क्या हुआ था ना, ऐसी मेंटी में एक बच्चे ने कुल्लू सर की वाइफ के नाम से ज्वाइन किया था, है ना। तो उसके बाद उस बच्चे का मेरे को इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट भी आया और वो जीत गया, कहता मैं हूं कुल्लू सर की वाइफ, और वो लड़का था। मैं कहते हैं भाई <laughs> क्या कर रहे हो बेटा, क्या कर रहे हो, इस दिन के लिए माँ बाप ने पैदा किया था तुम्हें, हाँ, कि मेंटी में कुल्लू सर की वाइफ बन के घूमो तुम लोग। क्या पता कोई लड़का हो, लड़का ही है भाई वो, वो लड़का ही है <laughs> वो लड़का ही है। मेरी बीवी के भेष में कोई छुपा हुआ लड़का है वो।
भैया आप मुझसे बात करोगे Drona बै, अरे बिल्कुल यार प्रेम, कैसी बात कर रहे हो सर, हमें चना खिला दो, फेंकू, आ जाओ आ जाओ यार आ जाओ। सो, क्या कह रहे हैं, if the perimeter and the area of circle are numerically equal, कह रहे हैं कि पेरीमीटर और एरिया जो है दोनों के दोनों बराबर है, यानी कि पेरीमीटर क्या है टू पाई आर और एरिया ऑफ सर्कल क्या है पाई आर स्क्वायर, दोनों बराबर है, आर से आर ये, तो रेडियस कितना हो जाएगा यार, टू हो जाएगा ना, रेडियस ही निकालना था टू यूनिट का यार, ये तो पक्का मेरी बीवी ने सही आंसर किया होगा। लड़की यार अलग ही लेवल पे चल रही है और मेरे को लग रहा है आज भी यही जीतेगी यार। ये है कौन भाई, ये कौन है? तो my wife, this is a very proud moment for me that she is winning the, uh, she is, uh, like leading the leader board, है ना। Hardik, Vaibhav, on goal, Sahaj, Divyanka, unsolved, Sam, Aniruddha, Kullu भैया OP, then we have Anmol. चलो गाइस, सो थ्री टू वन, अगला सवाल। ये टॉप वाले नलिन भैया हैं क्या? <laughs> नहीं नहीं नलिन भैया नहीं है ये, सारे आंसर गलत। कहाँ जा रही हो बताओ भाई, कहाँ जा रही हो जतिन को, किसी से पूछ रहा है वो। सर साउथ इंडिया कैसा, कहाँ कैसे लगा? अच्छा है, weather is so good in Bangalore. Sir wrong options, अबे क्या बात कर रहे हो यार, रॉन्ग ऑप्शन, तीन ऑप्शन तो गलत होंगे। अच्छा इस वाले में the diameter of a wheel is forty, diameter है बेटा, रेडियस तो नहीं ले रहे हो इसको, तो वन सेवेंटी सिक्स और वो सेंटीमीटर में, ये मीटर में, तो देख लेना थोड़ा, क्या बात कर रहे हो। अबे तो अप्रॉक्सीमेट वाला ले लो ना, हाँ अप्रॉक्सीमेट वाला कंप्लीट रेवोल्यूशन की बात कर रहा है वो, ऑप्शन गलत नहीं है, ऑप्शंस बिल्कुल सही है। देखो रेडियस है आपके पास ट्वेंटी सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो ये आ जाएगा आपके पास जीरो पॉइंट टू मीटर। अब मैंने आपको बताया जो नंबर ऑफ रिवोल्यूशन होता है वो किसके बराबर किसके होंगे, जितना भी टोटल डिस्टेंस है आपके पास one seventy six divided by perimeter, है ना। सॉल्व करेंगे तो one seventy six two into twenty two by seven into radius कितना है जीरो पॉइंट टू, है ना। तो इसको काट दो फिर, एट एट ज़ा सिक्सटीन, इलेवन एट ज़ा इलेवन टू ज़ा फोर, ये सेवन ऊपर चला जाएगा, four into seven divided by zero point two, decimal हटाओगे ऊपर दस आएगा और इसको काट दो दो से तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन। कौन था भाई ये वन फोर्टी वन वाला, कौन था ये वन फोर्टी वन वाला? अबे सही है भाई, एक सौ चालीस आ रहा है।
ठीक है जी, चलो। सो, ध्रुवी कह रही है कि खुशबू मैम को प्रैंक कॉल करो। ध्रुवी अगर आप लीडर बोर्ड पे आ गए ना, मैं पक्का प्रैंक कॉल करूंगा, ठीक है, आ जाओ। सो कुल्लू सर की वाइफ अभी भी टॉप पे बरकरार है, then Vaibhav, then on goal, Hardik, Sahaj, Sam, unsolved, Aniruddha, Kullu भैया, OP, Harsh and student 10। Amazing amazing. आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, क्या मेरी धर्म पत्नी जीत पाएंगी ये? क्या लगता है दोस्तों, क्या लगता है, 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 क्या लगता है? So 3 2 and 1, come on everybody. सुनो, सारे आंसर गलत कर दो, सर की वाइफ जीतनी चाहिए। <laughs> सर आपकी वाइफ एक आर सर होंगे। <laughs> नहीं नहीं बेटा, हमारा ऐसा टेस्ट नहीं है, <laughs> ठीक है, हमारा टेस्ट बिल्कुल वैसा नहीं है। अच्छा हो गया ये, हाँ आ जाओ। तो a chord of a circle of radius 10 centimetre subtends right angle at the centre of a circle. देखो एक कॉर्ड है, एक कॉर्ड है, वो सेंटर पे 90 डिग्री का एंगल सबटेंड कर रहा है, ठीक है। The area of minor segment, minor segment का एरिया निकालना है। मैंने आपको बताया रेडियस कितना है, 10 है। मैंने आपको बताया है क्या कि, अ, area of sectors, area of sector क्या होता है, theta upon three sixty into pi r square, pi r ten into ten सौ हो जाएगा, minus half into base into height, ten into ten सौ हो जाएगा। इसको काटोगे यार ये एक बटा चार आ जाएगा, एक बटा चार इंटू पाई की value twenty two upon seven into सौ माइनस हाफ इंटू सौ, ठीक है। दो से काटोगे इसको ये आ जाएगा ग्यारह, इसको फिर दो से काटोगे पचास आएगा, इसको दो से काटोगे पचास आएगा। तो ये आपके पास पचास अगर मैं दोनों से कॉमन ले लूँ, यहाँ पे बचेगा ग्यारह बटे सात और यहाँ पे बचेगा बेटा माइनस वन। अब है फिर दोबारा से पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर बोला उसने। हे प्रभु, हे प्राणनाथ, क्यों कर रहे हो मेरे साथ ऐसा? तो 50 इंटू फोर अपॉन सेवन तो 200 अपॉन सात आ जाएगा। और 200 अपॉन सात अगर आप करोगे ना तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, twenty eight point five something आएगा। यही है आंसर, ठीक है। पाई की वैल्यू देख लेना यार बस। तो गाइज क्या लगता है, क्या लगता है, क्या लगता है? मुझे तो लगता है कि नहीं जीती शायद। सो गाइज वैभव, वैभव ने मेरी बीवी को हरा दिया। कौन है ये वैभव? वैभव कौन है ये? आपको जीतना जिताना था इसलिए गलत कर दिया। अरे वो तो ठीक है, बट ये वैभव है कौन? मैं जीत गया। वैभव तुम मिलो बेटा, कैसे मेरी बीवी से जीत गए यार तुम, थोड़ी सी तो शर्म करते तुम लोग। हाँ, so sad, so sad, but, uh, amazing guys. So I hope you all enjoyed this session guys, and make sure कि जो मैंने Drona के बारे में आप लोगों को बताया था, सोचना आप लोग एक बारी, है ना। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहला लिंक Drona का है, तो आप लोग Drona, uh, कर सकते हो परचेज। उसमें हम लोग आपको पेड प्लेटफॉर्म पे आपके जितने भी डाउट्स होंगे, जितने भी चैप्टर्स आपके हैं, वो सारे के सारे रिवीजन करवा देंगे। बहुत मज़ा आएगा। तो अब हम मिलेंगे, tata bye bye, thank you so much.